में भी है। छोटू अगर बात किया जाए तो आज आपको पढ़ना है बायोगैस। क्या पढ़ना है? बायोगैस। तो इसके बारे में बता दूं कि पहले के ज़माने में आज जो आप देखते हैं कि घर के अंदर सभी के घर में एलपीजी गैस है, ठीक, लेकिन पहले के ज़माने में एलपीजी गैस नहीं हुआ करते थे, यानी लिक्विड पेट्रोलियम गैस नहीं हुआ करते थे, केवल व केवल बायोगैस हुआ करते थे। अर्थात मानव प्रकाश के लिए या ऊर्जा के लिए या किसी भी रूप के लिए किसका उपयोग करते थे? बायोगैस का उपयोग करते थे। और अगर बता दूं कि इसको बनाने के लिए कोई विशेष अलग से पैसे की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। अर्थात जिस प्रकार हम पाते हैं कि आप जो गैस खरीद रहे हैं उसमें आपको पैसा देना पड़ता है, लेकिन इसमें पैसा देना नहीं पड़ता था। इसमें एक बार आप इन्वेस्ट कर दिए, उसके बाद इससे आपको गैस एवं ऊर्जा मिलता रहता था। देखिए छोटू, सबसे पहले अगर बात किया जाए बायोगैस का, तो ये है क्या, क्या होते हैं बायोगैस? देखिए अगर बायोगैस की बात किया जाए तो सिंपल वे में समझिए, मानव अवशिष्ट एवं जंतु अवशिष्ट। मानव अवशिष्ट, जंतु अवशिष्ट, निम्न करणीय कचरा, इसके साथ साथ तेल, फल, सब्जी का कचरा। मानव अवशिष्ट, जंतु अवशिष्ट, तेल, फल, सब्जी का कचरा को जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में छोड़ दिया जाता है तो वह सरगल के एक विशेष गैस का निर्माण कर लेते हैं, जिसको क्या कहते हैं? बायोगैस। ध्यान दीजिएगा, मानव अवशिष्ट छोटू, जंतु अवशिष्ट, तेल, फल, सब्जी का कचरा, निम्न करणीय कचरा, गोबर को जब हम वायु के अनुपस्थिति में छोड़ देते हैं, ऑक्सीजन के अनुपस्थिति में छोड़ देते हैं, तो वह सर गलकर एक विशेष गैस उत्पन्न करते हैं, जिसे क्या कहते हैं? बायोगैस। यहां तक दिक्कत नहीं। उसके बाद बात किया जाए तो पूछा जाता है बायोगैस में कौन-कौन से अवयव पाए जाते हैं। तो बायोगैस में मेरा सी एच फोर पाया जाता है, सी ओ टू पाया जाता है, एच टू पाया जाता है, उसके बाद एन टू पाया जाता है। देखिए इनमें सबसे ज्यादा मात्रा में सी एच फोर पाया जाता है, जिसको हम मीथेन कहते हैं। और क्वेश्चन पूछा भी जाता है, एक बार नहीं बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, बायोगैस का प्रमुख अवयव क्या है या बायोगैस का प्रमुख घटक क्या है, तो क्या बोलिएगा? सी एच फोर मीथेन। क्या होते हैं? C H four methane. इसके साथ साथ अगर बात किया जाए तो अगला आता है, इसमें इसी, इसी का भाग है, जो कौन से सूक्ष्म जीव होते हैं जो इस गैस को उत्पन्न करते हैं। तो देखिए मैथोनेजेन, मैथेनोजेन श्रेणी का जितने भी जीव हैं, जितने भी जीव हैं उसको मैथेनो कहा जाता है। देखिए मैथेनोजेन समूह का जितने भी जीव हैं उसे मैथेनो कहा जाता है और यह एक प्रकार का बैक्टीरिया का समूह है। किसका समूह है? बैक्टीरिया का समूह है। और ये सभी मिलकर क्या करते हैं? बायोगैस को उत्पन्न करते हैं। अब पूछ रहा है बायोगैस उत्पन्न तो करते हैं, लेकिन और किस किस चीजों से बायोगैस उत्पन्न किया जा सकता है? इतना ही नहीं, कौन से ऐसे चीज है जिसमें मेथेनोबैक्टीरिया पाए जाते हैं जो कि मेथेनोजेन समूह के अंतर्गत आते हैं? तो देखिएगा छोटू, अगर इसकी बात किया जाए तो आप सेलुलोज को देखे हैं। सेलुलोज बोला है क्या? सेलुलोज युक्त पदार्थों का अवायवीय रूप में पाए जाते हैं। आप पढ़े होंगे कोशिका झिल्ली लिपिड एवं प्रोटीन की बनी होती है, ठीक। लेकिन अगर कोशिका भित्ति की बात किया जाए तो वो बना रहता है अपना सेलुलोज का। और यह पाया कहां जाता है छोटू? तो ये जो होता है अपना लिपिड एवं प्रोटीन, लिपिड एवं प्रोटीन कोशिका झिल्ली में पाए जाते हैं, यानी सेल मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन। लेकिन कोशिका भित्ति की बात किया जाए तो कोशिका भित्ति अपना पाया जाता है सेल वाल में, सेल वाल यानी सेल वाल। अब कोई पूछे सेल वाल कहाँ पाया जाता है, तो सेल वाल प्लांट के बाहरी आवरण पे पाया जाता है और यह केवल यह पादप कोशिकाओं में पाया जाता है, जंतु कोशिका में इनकी अनुपस्थिति पाई जाती है। तो देखिएगा सेलुलोज युक्त पदार्थ को अवायवीय रूप से पाए जाते हैं, यानी पौधा का जो ऊपर का जो छाल है उसमें क्या पाए जाते हैं? मेथेनोजेन बैक्टीरिया। जि, जिस कारण से हम पौधा को गाड़ देते हैं तो वो क्या बन जाते हैं? बायोगैस बन जाते हैं। इसके बाद पशुओं के रुमेन में, पशुओं के रुमेन में हम जानते हैं छोटू कि पशु जो होते हैं, पशु उसमें रुमेन पाया जाता है, अर्थात उसमें दो अमाशय पाई जाती है। एक बार जब भोजन करता है तो प्राथमिक आमाशय में वो इकट्ठा कर लेता है और उसको रुमेन की मदद से निकाल के मुंह में जुगाली करता है। जब जुगाली हो जाती है उसके बाद पुनः कहाँ भेजता है? दूसरे आमाशय में। वहाँ पाचन होती है तो वहाँ पे किस कौन उपस्थित रहता है? मेथेनोबैक्टीरिया। अब यह मेथेनोबैक्टीरिया जो वहाँ पे उपस्थित रहता है, जिस कारण से जब वहाँ पे पदार्थ पहुँचते हैं तो वहाँ पे अवशिष्ट पदार्थ के रूप में क्या बनते हैं छोटू? गोबर। तो वहाँ पहले से कौन मौजूद था? मेथेनोबैक्टीरिया, जिस कारण से वहाँ क्या पहुँच पाते हैं? गोबर में क्या पाए जाते हैं? मेथेनोबैक्टीरिया, जिस कारण से हम क्या करते हैं? बायोगैस में गोबर का भी उपयोग कर लेते हैं। इतना ही नहीं, अगर बात किया जाए तो इसमें प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं और बायोगैस क्या करते हैं, उत्पन्न करते हैं। अर्थात गोबर से, सब्जियों के कचरा से, तेल, फल, सब्जियों के कचरा, जंतु अवशिष्ट, मानव अवशिष्ट को जब निम्न कारण से छोड़ दिया जाता है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, यानी गड्ढा खून के अगर गाड़ देते हैं तो कुछ समय पश्चात वह सरगल कर एक गैस बनता है जिसे क्या कहते हैं, बायोगैस। इसके साथ साथ इसकी लाभ की बात किया जाए तो इसका लाभ पहले जमाना में खाना पकाने के लिए किया जाता था। खाना पकाने के लिए और प्रकाश को उत्पन्न करने के लिए क्या किया जाता था, इसका उपयोग किया जाता था। उसके बाद छोटू बात किया जाए तो बची सैलरी का उपयोग उर्वरक के रूप में, आप जो गड्ढा खून के डाले हैं उसमें जो गैस बना उसका उपयोग तो आपने कर लिया, लेकिन जो अवशिष्ट पदार्थ बना है, जो अवशिष्ट पदार्थ बना है उस अवशिष्ट पदार्थों को अगर आप खेत में डालते हैं तो वो उर्वरक का काम करता है। उसके बाद पर्यावरण प्रदूषण, तो इससे जब लाभ है तो हानि भी होगा। तो हम जानते हैं कि पर्यावरण का कचरा को इकट्ठा करके रख दिए तो पर्यावरण से कचरा का भी तो निपटारा हो गया, तब पर्यावरण प्रदूषण से बचा कि नहीं। आप सोच के देखिए, गोबर को, जंतु अवशिष्ट को, मानव अवशिष्ट को एक जगह जमा करके रख लिया गया, जिस कारण से पर्यावरण में जितने भी दूषित पदार्थ थे वो दूषित नहीं रह गए, उसको गड्ढा में रख दिया गया, जिस कारण से बायोगैस उत्पन्न होता है। उसके बाद वनों की कटाई अगर बात किया जाए, आप देखे होंगे कि कोई भी बड़े से बड़े उर्वरक की कल कारखानों की कटाई आदि स्थापना की जाती है तो एक विशेष क्षेत्र में किया जाता है जहाँ पे जंगलों की सफाई की जाती है। लेकिन यहाँ पे वैसा बात नहीं है। यहाँ पे क्या आया, वनों की कटाई। अगर आप घर पे है तो घर पे बना लीजिए, कोई तरह का दिक्कत नहीं। देखिए छोटू, उसके बाद अपना एक टॉपिक है जिसका नाम है क्या, वायु प्रदूषण। क्या है, वायु प्रदूषण। तो समझिएगा, मैंने कल अगले वीडियो में बताया था प्रदूषण क्या होते हैं। अगर आप मेरे वीडियो को नहीं देखे हैं तो मेरे वीडियो को जाके देखिए और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए मैं समझता हूँ वायु प्रदूषण, कोई तरह का दिक्कत नहीं, यानी कहने का मतलब एयर पोल्यूशन। देखिए, अगर इसके बारे में बात किया जाए वायु प्रदूषण के बारे में, तो वायु प्रदूषण के लिए कुछ ऐसे ऐसे गैस हैं, कुछ ही ऐसे ऐसे गैस हैं जिस जिस गैस के कारण वायु प्रदूषण की क्या होती है, स्थिति होती है। देखिए छोटू, सबसे पहले आप एगो चीज जानते हैं कि ये मेरा किसका सूत्र है, कार्बन का सूत्र है। और जब मेरा कार्बन का सूत्र है तो आप ये भी जानते हैं कि एक को केमिस्ट्री में क्या कहा जाता है, मोनो। क्या कहा जाता है, मोनो। और दो को बोला जाता है डाई, ठीक, और तीन को बोला जाता है ट्राई, ठीक। आप इतना पूरा का पूरा जानते होंगे, आप जहां पढ़े होंगे वहां आपको बताया गया होगा, नहीं तो मैं अगला वीडियो बना दूंगा।
तो आप ये चीज पढ़े होंगे, उसके बाद आप ये चीज भी पढ़े होंगे कि छोटू अगर किसी चीज के साथ ऑक्सीजन मिलता है तो किसका निर्माण कर लेता है, ऑक्साइड का निर्माण कर लेता है। तो देखिए सबसे पहले ये मेरा क्या है, कार्बन है, ये मेरा क्या है, कार्बन है। अगर इसमें हम एगो ऑक्सीजन को जोड़े, एगो ऑक्सीजन को जोड़े तो छोटू देखिएगा ई ऑक्साइड तो है लेकिन क्या गो ऑक्सीजन है, एगो, एगो, और एगो को हम क्या कहे हैं, मोनो, क्या कहे हैं, मोनो। तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, कार्बन, ठीक, मोनोऑक्साइड। क्या पढ़ेंगे, कार्बन मोनोऑक्साइड। लेकिन अगर यहां पर सी ओ टू दे दे तो क्या पढ़िएगा, सी से क्या पढ़िएगा, कार्बन, ओ से ऑक्साइड, लेकिन क्या गो है, दो गो, तो इसको क्या पढ़ेंगे, डाई, ठीक। तो इसी को क्या पढ़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड। तो बोला जाता है, या इसके अलावा एक अपना होता है सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। देखिएगा बोला जाता है कि हमारे पर्यावरण में जो गैस है, जो गैस है उस गैस में मेरा क्या है, नाइट्रोजन कितना प्रतिशत है, अठहत्तर प्रतिशत है। कार्बन डाइऑक्साइड कितना प्रतिशत है, जीरो पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत है। उसके बाद ऑक्सीजन की बात किया जाए तो ऑक्सीजन कितना प्रतिशत है, इक्कीस प्रतिशत है, ठीक। तो बोल रहा है हमारे पर्यावरण में कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड जैसे गैसों की मात्रा में अगर वृद्धि हो जाती है तो लोगों को समुचित मात्रा में उचित गैस नहीं मिल पाते हैं। ऐसी स्थिति क्या कहलाती है, वायु प्रदूषण। क्या कहलाती है, वायु प्रदूषण। बोला जाता है, यहां से एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एरोसोल क्या है, एरोसोल, एरोसोल क्या है, देखिएगा बोला जाता है वायुमंडल में जितने भी दूषित गैस होते हैं उनमें जो छोटे छोटे धूलकण मिले रहते हैं उसे क्या कहते हैं, एरोसोल कहते हैं। बड़ी सिंपल सी फंदा है। अब बोल रहा है कि वातावरण में सभी का सभी का मात्रा समान है, लेकिन अगर carbon dioxide, carbon monoxide, carbon monoxide, chlorofluorocarbon जैसे गैसों की अगर समस्या पृथ्वी पर बढ़ जाती है तो एक स्थिति उत्पन्न होती है जिसे हम कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग। क्या कहते हैं, ग्लोबल वार्मिंग। हिंदी होता है भूतापन। छोटू क्या होते हैं, भूतापन। क्वेश्चन पूछा जाता है भूतापन क्या है, तब बोलिएगा जो हमारे पृथ्वी पर बहुत सारे गैस पाए जाते हैं, carbon dioxide, carbon monoxide, oxygen, इनमें कुछ विषैले होते हैं और कुछ लाभदायक होते हैं। लेकिन अगर गैसों की सांद्रता के साथ साथ अगर भूमि का तापमान में वृद्धि होना शुरू हो जाए तो वैसी स्थिति क्या कहलाती है छोटू, भूतापन। अब कोई पूछे वायु प्रदूषण, तो वायु प्रदूषण के बारे में बोलिएगा हमारे वायुमंडल में जितने भी गैस हैं उस गैस में किसी कारण से अगर विषैले गैसों की मात्रा में वृद्धि हो जाती है तो उपयुक्त गैस हमें नहीं मिल पाते हैं। ऐसी स्थिति क्या कहलाती है? वायु प्रदूषण कहलाती है। उसके बाद, इसके बाद अगर छोटू कोई पूछे तो यहाँ से आप उसको बताइएगा जो वायु, वायु जो मिश्रित वायु होते हैं, जो दूषित वायु होते हैं, उसमें छोटे छोटे कण पाए जाते हैं, जिसको क्या कहते हैं हम? एरोसोल कहते हैं। क्या कहते हैं छोटू? एरोसोल। तो छोटू ध्यान दीजिएगा, अगर कोई पूछे कार्बन मोनोऑक्साइड का सूत्र क्या होता है तो क्या बोलिएगा? सी ओ। उसका नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है तो बोल दीजिएगा अठहत्तर प्रतिशत। तो छोटू मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो अगला वीडियो में geography का डालूंगा, आप लोग जरूर देखिएगा। तो तब तक के लिए टाटा बाय बाय।